नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सुरेश कुमार जैन हमने अपने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि जर्नल से लेजर में पोश्टिंग कैसे करते हैं यानि कि लेजर को कैसे बनाते हैं जर्नल की हेल्प से आज भी हम कुछ उसको भी बताएंगे और आज आपको बताएंग कि लेजर को बैलेंस कैसे करते हैं और उसके बाद उसको क्लोज कैसे करते हैं तो मैंने पहले से ही आपका टाइम बच्चाने के लिए पहले से कुछ जर्नल एंट्रिस मैंने नोट करके रगदी थी और उसको अपन इस जर्नल को लेजर में पोश्टिंग करके और उसको बैल इस्टाड का गुर्स परचेस सैलरी पेड और सुभास को पेमेंट किये और यहां पर देखिए कैश पिर यहां भी कैश यहां भी कैश तो सबसे पहले हम लेजर में कैश एकाउंट प्रिपेर का टेंट बनाते हैं पूपालयां ब thriving कि अरें कैश एक एकांट अविति opens ओगा तो जितने भी कैश से रिलेटेट्ड टांजिक्शन हैं ओस सब एकर लाओं कैसे एकाउंट में जितने भी कैस से रिलेटेड ट्रांजेक्शन है उसकों लिखेंगे ये डेविट साइड और ये क्रिडिट साइड दो साइड होती है तीस सेक्ट में होता है इधार कोई भी एंट्री करते हैं तो तूवर्ड और इधार बाई सबसे पहलने क्यों ससे सद्ड़ी नहीं कि फर्ष्ट प्र सपेंट ट्रोंड सिस्स्ति कैसे कंप लेडियो में पड़ चूकर है कि कोई भी एकाउंट यहां पर देविट है तो उसके डेविट में हिंट्री होगा लेकिन ना इसके अपोजीट वाले एकाउंट गाले कि कभी भी नहीं क्योंकि किसके साथ हुआ है तो यहां पर यह देखिए टू केपिटर कि हमने एक रॉपए वन लाइक बिजनिस में इंवेश्ट करके बिजनिस स्टार्ड किया है तो कैप्टर हुआ है अब यहां पार कैप्टर में एमांड जी तरह हमें कैश इंवेश्ट करना आएगा यह पूरा नहीं लिखना है क्योंकि इसमें फर्डिचर का भी उक्रूर है तो वन लाइग कैश एकाउंड के देविट में आ गया क्रेडिट वाले करना तू कैप्टर वन लाइक और जब कैप्टर एकाउंड बनाएंगे तो उसमें डेविट वाले करना होएगा अब कैश का इसके बार इक अप्रेल पचीज को कैस अकाउन क्रेडिट हुआ है हम ने सैलरी पेड़ किये तो कैस अकाउन के क्रेडिट में दे अप्रेल 25 यह देट था अप्रेल था अप्रेल 25 कैसे अकाउंट क्रेडिट तो कैसे अकाउंट क्रेडिट में आएगा डेरी टो आएगा था बाई सेलरी कैसे अकाउंट क्रेडिट एपी लें तो उसके पर कैसे पर सिंपल मैं खाक सव श्रीट सेंपल स dennig aege one और देखिए यह यहां पर कैस्च्व ड़ा क्रेडि Camp तो फिर उसके credit में हैगा April 28th April 28th Cash account credit है उसके credit में आएगा वाहिज सुभाष क्योंकि Cash credit है तो उसके credit में debit वाले account काना महीं तो कैसे पता चलेगा कि हमने Cash किसको पेट हिया तो सुभाष काना आएगा वाहिज सुभाष तो कैसे एकांट को धेर कर हम पता जाना चाहिए कि हमारे पास ड़्या गे तो यहने हमको पता चलिए कि हुद का लिए की किस को भी है कि कि से मिला तो नोगत तो विर जेने ये नियार है यह पर रिखेज कितना जाए किया है देखिए 4,900 तो two cash यहां पर credit है तो उसके credit है तो उसके credit है देविट में बाई सुभास 4,900 क्योंकि 100 रुपी discount हो गया है तो वो तो discount account में जाएगा cash तो हमारा इतनी effect हुआ है अब cash related जो transaction में इसमें पोस्टिंग कर दिये यह पिछले वीडियो में भी समझेते कि पोस्टिंग कैसे करते है अब इसको balance कैसे करना है यह में चीज़े थोड़ा समझने के लिए balance करने का मतला होता है दोनों तरफ का difference और वो difference करने के लिए आपको rough में या अपने calculator में यह देखना चाहिए कि debit और credit का difference कितना है तो यहां पर वन लेके debit में और credit में 1,000 है 4,900 यानिकि 5,900 तो यहां पर देखिए इधर amount बड़ी है debit की amount जगा है credit की amount काम है तो दोनों का difference आएगा उसी को बोलते है balance तो balance कितना आ रहा है वन लेक में से यह amount minus कर देगे तो balance आ जाएगा अब यह कौन सा balance तो दोई balance होते हैं लेजर में या ध्यान रखिएगा लेजर में दो इंडाइक के balance होते हैं या तो debit या credit डेविट balance किसको होते है credit balance किसको होते है वो भी अभी आपको यहां से समझ में आ जाएगा यहां पर अभी आप देखिए कि डेविट में वन लेक क्रेडिट में 5900 तो डेविट ज्यादा है डेविट का टोकल ज्यादा है कितना ज्यादा है तो यह वन लेक वन लेक में से 5900 आप माइनस कर देंगे यह 94,000 94,100 इदर का ज्यादा है डेविट का बढ़ा है जब आप तराजू में कोई चीज तोलते हैं इदर का पलड़ा ज्यादा है तो बैलेस करने के लिए क्या करते हैं तूसरे साइट आपके तभी तो बैलेस होगा तो अभी हम ब तो इदर का ज्यादा है तो इस cash account को बैलेस करना है तो जो difference आ रहा है वह को इदर लिखना पड़ेगा credit साइट में और क्या लिखेंगे एक यह बाई बैलेंस को बाई बैलेंस किरीदाओं करते की फिर Birthday क्टे लिखी बैलेंस वापस अगले महीने या अगले साल जब नया एकाउंट ओपन करेंगे तो यही क्लोजिंग बैलेंस अगले साल के लिए हमारा ओपनिंग बैलेंस होता है इसको भी बैलेंस करें बराबर करें इधर का पलड़ा ज्याद है तो यहां पर कितना है था यह बैलेंस डिफ्रेंस 94,100 94,100 बैलेंस करेंगे और यह बैलेंस हम करेंगे 30 अपरें 30 ऐसा क्यों तो अब रिखिए कोई भी बिजिनिस में कभी भी अपनी मर्जी से एकाउंट का बैलेंस नहीं करता है जेनरली बैलेंस होता है एड़ दे एंड आफ दे एकाउंटिंग इयर एकाउंटिंग इयर के एंड में 31 मार्च को लेकिन कई लोग हर महीने एकाउंट का बैलेंस करके देखते रहते हैं कि इस महीने किसका क्या अहांगे लेंगे, अगे मैं अगे लखेंगे balance, brought down अब ब्राट डाउन होगे कैसे करते हैं? यह सब बताएंगे आपको सबसे पदे हम यह balance escrito डान कर दिया, इधर निकियो लखा इधर का ज्यानचा इधर का नाचु का बड़ा है तो उदर ही डालना मझे हम ग्रें तो यह कोई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं यह पर क्रेडिट में लिखें तो कई लोग बोल देते हैं कि यह क्रेडिट बैलेस है यह क्रेडिट बैलेस बिल्कुल नहीं है यह डेविट बैलेस है क्योंकि यह इतना जो एमाउंट है यह हमारा डेविट का बढ़ा है तो डेवि लिखा है तο क्लोस करने के लिए इदर का ज्यादा था तो ये डेविट-स अब पमें साधियान रखना कि debit का total ज्यादा है कि से credit साइज से तो हमने लिखा credit में क्रेडित करें हो लेकिन यह कुम सा बैले से debting और किसी account में इदर का total ज्यादा है और इदर का कम है तो यहां लिखेंगे two balance cd लेकिन वो कौन सा balance होगा credit balance क्योंकि credit का बढ़ा है तो इधर का ज्यादा होता है तो यहां लिखेंगे two balance cd और इधर का ज्यादा है तो यहां लिखेंगे five balance cd क्रेडिट का ज्यादा है तो क्रेडिट बेलेंस और डेविट का ज्यादा है तो डेविट बेलेंस किसी भी लेजर का डेविट साइड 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 क तो वो क्या क्या लाएगा credit balance तो किसी भी account का या तो debit या credit दोनो एक साथ नहीं होगा किसी भी account में या तो debit balance होता है या credit balance कर भी कर दिए कर दिए कोई account में दोनो side बराबर हो जाता है जैसे आपने मान लो नरेंदर से goods खरीदा था और कुछ दिन बाद उसका payment भी कर दिए तो नरेंदर का तो account आप बनाओगे तो दोनो तरह balance अपने आप equal हो जाएगा तो उसमें balance CD, PD कुछ भी नहीं लिखना है उसमें आपका debit या credit balance कुछ भी नहीं होगा वो अपना विक्वल हो जाएगा क्योंकि आपने जब goods खरीदा तब आप उसको credit कियोंगे नरेंदर को वो giver है और जब आप वापस उसको payment किये तो वो receiver कर दियोंगे तो आप उसका account बनाओगे तो बराबर हो जाएगा तो जिन account में दोनों तरह का total बराबर हो जाता है उस सबस्वास का account बनाओगे तो अपना बराबर जाएगा उसमें कोई balance ही नहीं मचेगा डैविट क्रीडिट तो हमने यह balance यहां पर लिदिया उसके बार यह total equal कर दिया जाता है यह total equal करने के लिए तो हम balance calculate करते हैं फिर उस balance को next year ले जाते हैं और आप देखेता हमये होना चाहिए यह टोटर बिल्कुल आपने सामने होना चाहिए ऐसा नहीं यह ऊपर कर दिये इसको यहां कर दिया ऊसको यह कर दिया है ने कि भलकुल रहने सामने ब म attracted कि वह हमने तो हम्हें सबसेते कैया अे सब्हें का है जो आया 24,100 और उसके बाद हमने उसको close कर दिया और close किये तो दो मतर का total equal और close करेंगे तो हमसे equal रहेगा क्योंकि difference हमने लिख दिया है तो equal हो गया है तो हमें सब ज्यान रखना है कि debit का total ज्यादा है तो एक credit में लिखेंगे और इसको बोलेगे debit balance और credit का ज्यादा है जब हम यह close कर गते हैं तो वापस इनको next month या next year brought down करते हैं बैलेंस को जब हम अगले महीने वापस इस balance को लिखेंगे 30 अप्रेल को close किये मन्द के end में तो वापस अगला महीना हुआ एक मही तो एक मही को जब हम cash account बनाएगे तब इसी balance को वापस brought down लिखेंगे लेकिन किदर अभी हमने बता है यह कौन सा balance है डेविट balance है तो वापस next month महीन जब cash account बनाएगे तो debit side यह देखें यह close हो गया अप्रेल का close उसको close करने के बाद उसके आगे यह इसके बाद हर्ष्ट मैं 2016 तू बैलेंश तू बैलेंश ब्रॉट डाव अब कितना लिखेंगे इसमें भी कहीं लोग गलत करने थे तो टोटल को लिखेंगे तो टोटल को नहीं यह जो उन्हें बैलेंस केल्कुलेट किया था वह बैलेंस लिखना है अब इसके आपको क्या पत्ता चलता है कि हमारे पास हर्ष्ट मैं को इतना कैस का ओपनिंग बैलेंस है में आगे लाना तुछ यह सको आगे रहे हम लिए ऐसे दाँड में होता है। ऐसे पर बैलेन्स करते हैं उसको है टोटल धेकील कर देते हैं.. अब देख हीहे जब हम हर मैने बैलेस्फियर करना है PM पत्ता करना है यदि आप हर मेने close करने तो उसके बाद आप yearly account close करते हैं 31st March को तब personal account को close करने का रूल अलगे real account को close करने का रूल अलगे और nominal account में expenses और income को close करने का रूल अलगे expenses में भी दो type के expenses होते है direct expenses indirect expenses तो यह क्या direct और indirect होते है उनको भी close करने का रूल अलग है का जब हम year में एक बार close करते हैं तब सब के रूल अलगे लगे लेकिन monthly close करोगे हर महीने balance आपको find करने तब तो कोई problem नहीं सब को close करते समय balance cd और उस balance को वापस अगले मीने लिखते समय balance bd credit में by balance cd है तो debit में आएगा to balance bd क्योंगी है debit balance है और इधर आपने लिखकर close किया तो इधर आएगा by balance bd तो मैं expect करता हूं कि आपको यह balance of close करने का समझ में आया होगा फिर भी हम अपने अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि लेजर को जब yearly close करते तो उसके close करने के रूल क्या है कुछ और आपको practice हम करवा देंगे बस मेरा आप से यह request है कि आप अपना यह जो knowledge हम आपको दे रहें इसको और आगे बढ़ाते रहें धन्यवाद जै जिनेंद्र